सभी प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का सेकंड Editorial The Hindu का पढ़ने वाले हैं। An Alarming Fall इसका टाइटल है। ये आर्टिकल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशियो पॉलिटिकल इशू पे लिखा हुआ है और इशू ये है कि हमारे जो आजकल नेता है ना, पार्लियामेंट में तमाशा ज़्यादा करते हैं और काम कम करते हैं। इस चीज़ के ऊपर मैं कहूँगा बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट थीम है इस आर्टिकल की। आज का क्विज़ आपको दिखा रहा हूँ, पांच क्वेश्चंस आपके सामने। इस क्लास में आप जो भी सीखें इस क्विज़ पे आपको अप्लाई करना है। ग्रामर, वोकेबलरी, हर चीज़ इस क्विज़ में कवर हो जाएगी। चलिए शुरू करें क्लास को जल्दी से। आइए कुछ नया सीखते हैं। ऑलराइट, कह रहे हैं An Alarming Fall. देखिए फॉल का मतलब होता है गिरावट, किसी चीज़ का नीचे गिरना, और अलार्मिंग का मतलब होता है जिसमें एक अलार्म हो। अब ये अलार्म क्या होता है? आपके घर में भी अलार्म होगा, सुबह जब बजता है तो वो एक वार्निंग होती है उठ जाने की कि भाई आपका टाइम हो गया, अब उठ जाओ। इसी तरीके से आपको सरकारी सायरन्स भी मिलेंगे, सरकारी अलार्म्स भी मिलेंगे। ये तब बजते हैं जब आपके आसपास कहीं बाढ़ आ जाए, कहीं तूफान आ जाए, कोई टेररिस्ट अटैक हो जाए। तो अलार्म वर्ड को इंग्लिश में जोड़ करके रखा जाता है वार्निंग के साथ। तो कह रहा है एक वार्निंग बढ़ा, एक अलार्मिंग सा फॉल हमें दिखाई देने को मिल रहा है। अब बात किसकी हो रही है? बात हो रही है on why India's parliamentary sessions are found to be wanting. बात की जा रही है ऑन इस चीज़ पे, क्यों, वाई, क्यों भारत के जो पार्लियामेंट्री सेशंस हैं, भारत की संसद के जो सत्र हैं, सेशंस हैं, वो आर फाउंड, वो पाए जाते हैं। और क्या पाए जाते हैं? टू बी होते हुए बहुत ही वांटिंग। अब ये वांटिंग क्या है जी? देखिए वांट मतलब चाहना किसी चीज़ के बारे में, और वो हर चीज़ वांटिंग है जिसकी बड़ी चाहत है। अब किस चीज़ की चाहत होगी? जो चीज़ अपनी पर्याप्त मात्रा से कम होगी। वांटिंग का मतलब होता है इनसफिशिएंट, ऐसी चीज़ जिसको सबको चाहिए लेकिन वो पूरी मात्रा में नहीं है, ठीक है, इनएडिक्वेट भी बोल सकते हैं। तो कह रहे हैं इस वजह से क्योंकि हमारे इंडिया के पार्लियामेंट्री सेशंस जो हैं वो वांटिंग पाए गए हैं, ऐसा पाया गया है कि सौ की जगह पे खाली बीस सेशंस ही ढंग से होते हैं। चलो आगे बढ़ेंगे, दोनों वर्ड्स नोट कर लेना। अलार्मिंग जिसमें अलार्म हो, जिसमें वरी हो, जिसमें डेंजर हो। वांटिंग जिसमें कमी हो किसी चीज़ की, जो इनसफिशिएंट, ना काफ़ी हो, अपर्याप्त हो। अब इसके टाइटल पैराग्राफ को देखेंगे क्या कहना चाह रहा है। आज मैंने ये पेन हाथ में लिया हुआ है, कोशिश करेंगे इस पेन से थोड़ी और अंडरस्टैंडिंग अपनी बैठे। कह रहा है opposition, protest and ruling party vindictiveness have exacerbated the fall in parliamentary standards.
कह रहा है ऑपोजिशन के जो प्रोटेस्ट हैं, ऑपोजिशन का मतलब विपक्ष, प्रोटेस्ट मतलब इनका प्रदर्शन धरना। कह रहा है विपक्ष के जो प्रदर्शन धरने हैं, प्रोटेस्ट है जो ऑपोजिशन है। और दूसरी कौन सी चीज़ भाई एंड लगा के बता रहा है, जो सत्ताधारी पार्टी है, रूलिंग पार्टी, बीजेपी की बात हो रही है, कह रहा है उसकी जो विंडिक्टिवनेस है। अब ये विंडिक्टिवनेस क्या होता है? आपकी बदला लेने की प्रवृत्ति, हर बात पे आप बुरा मान जाओ और बोलो मैं बदला लूंगा, है ना, इसको बोलते हैं विंडिक्टिवनेस, रिवेंजफुलनेस। तो ऑपोजिशन के प्रोटेस्ट और भारतीय जनता पार्टी की बदला लेने की जो आदत है, कह रहे हैं इन दोनों चीज़ों ने ना, इन्होंने कर दिया है एक्सेसरबेट। एक्सेसरबेट का मतलब होता है किसी चीज़ को बद से बदतर बनाना, वर्सन करना। और किसको एक्सेसरबेट किया है? उस फॉल या गिरावट को जो आ रही है हमारे पार्लियामेंट्री स्टैंडर्ड्स में, उन स्टैंडर्ड्स में, उन मूल्यमानों में जो पार्लियामेंट्री हैं, जो हमारी पार्लियामेंट के हिसाब से होने चाहिए। तो कुछ स्टैंडर्ड्स होने चाहिए ना, हमारे पार्लियामेंट ऐसे काम करेगी, इस तरीके से वो बात करेंगे, सारे स्टैंडर्ड्स जो हैं गिरते जा रहे हैं। चलो अब ये जो प्रोटेस्ट और विंडिक्टिवनेस, इन दोनों की वर्ब होगी हैव एक्सेसरबेटेड, प्लूरल सब्जेक्ट है इसलिए प्लूरल वर्ब है, हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। एक्सेसरबेट करने का मतलब होता है किसी चीज़ को बद से बदतर बनाना, to make matters worse, aggravate करना या एक्सेस्पिरेट करना। ये एक एडवांस वर्ड है। एक्सेस्पिरेट और एक्सेसरबेट दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। फिर एक वर्ड आया अपने पास विंडिक्टिवनेस, पहली बार आप देख रहे हो, इसका मतलब होता है हेटफुलनेस, रिवेंजफुलनेस। मैंने आपको थोड़ा सा कुछ बोला और आपने मन में बिठा लिया उसको कि मैं तो बदला लूंगा, तो आप विंडिक्टिवनेस को रखने वाले आदमी हो, बड़ी जल्दी ही बदले की भावना से जो है भर जाते हो। चलो अब एक काम करें, ये जो भारी भरकम वर्ड्स देख रहे हो ना, एक्सेसरबेट, विंडिक्टिव या आगे रिफ्रेन आएगा, ये सारे वर्ड्स को एक साथ अलग से लेके पढ़ लेते हैं ताकि आर्टिकल अपने इसको जो है स्मूथली प्रोसेस कर पाएँ। और उसी के साथ एग्जाम्स की तैयारी अगर मेरी गाइडेंस में करना चाहें तो ज़रूर से आप करें। Yet Your English Tutor app को डाउनलोड करके कमेंट सेक्शन में इसका लिंक रखा है। ऐप पे आपको मिलेंगे कोर्सेज इंग्लिश राइटिंग का, बैंकिंग का और SSC का। राइटिंग के कोर्स में आपको लिखना सिखाते हैं बिल्कुल बेसिक से, हज़ारों लोग सीख चुके हैं, आप भी फ़ायदा ले सकते हैं। SSC और बैंकिंग कोर्स में पूरा सिलेबस प्रैक्टिस सेट्स के साथ में कवर होता है, इनका भी फ़ायदा आप ले पाएंगे मेंस और प्रीलिम्स दोनों के लिए। अच्छा, ऐप से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो ये नंबर है, इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। कोर्सेज को जानबूझ करके कम कीमत पर रखा गया है ताकि सब लोग इनका फ़ायदा ले सकें। Download the app today. चलो जी, अपनी वोकैब शीट है, आ जाओ फटाफट से सारे वर्ड्स देखेंगे। ये शीट अवेलेबल है टेलीग्राम पे, जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ। देखो पहला वर्ड है अपने पास एक्सेसरबेट। इसका मीनिंग होता है जी किसी चीज़ को बद से बदतर बनाना, to make matters worse. The medicine exacerbated her symptoms, दवा ने बद से बदतर बना दिया उसके सिम्टम्स को। पहले तो जुकाम था, दवा लेने के बाद उसको बुखार भी आने लगा। आ रही ना बात समझ में? बद से बदतर बनाना, वर्सन करना, एग्रावेट या एक्सेस्पिरेट करना, ये दोनों वर्ड्स में मैं खुद बड़ा कंफ्यूज रहा हूँ।
एक्सेसरबेट और एक्सेस्पिरेट एक जैसे दिखते हैं, बोलने में भी एक जैसे आ रहे हैं और मीनिंग भी सेम है, लेकिन स्पेलिंग दोनों की अलग है। ध्यान कर सको तो इनको कर लेना। चलो नेक्स्ट वर्ड देखें अपना। आगे अपने पास वर्ड्स हैं, एक सेकंड रुक जाओ। पॉन्डर। पॉन्डर का मतलब होता है किसी चीज़ को कंसीडर करना, और कैसे कंसीडर करना, डीपली। मैंने आपको कुछ बताया और आप सोचने लगे और घंटों सोचने में बिता दिए, तो इसी को बोलते हैं पॉन्डर करना। हिंदी में इसको मंत्रणा करना भी बोलते हैं, ठीक है, मंत्रणा करना। इसको डेलिबरेट या रूमिनेट भी बोलते हैं। रूमिनेट एक एडवांस वर्ड है, हालांकि फिर भी आप डेलिबरेट नाम का वर्ड आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। वी नीड टू पॉन्डर या ponder over all of our available alternatives. हमें ज़रूरत है गहरे से सोचने की, ख्याल करने की, पॉन्डर या पॉन्डर ओवर करने की, हमारे सभी अवेलेबल ऑल्टरनेटिव्स पे, सभी उन विकल्पों पे जो हमारे पास हैं। अब देखो ये पॉन्डर वर्ब है, इसके साथ में ओवर आ जाता है, अगर लगा दोगे तो भी ठीक है, नहीं लगाओगे तो भी ठीक है, ठीक है, ये एडिशनल टिप है, याद रखें। डेलिबरेट नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे, इसका सिनोनिम। अगला वर्ड है टेनर। टेनर वर्ड को सीधे याद कर लो, इसको बोलते हैं मिजाज, ठीक है। आपका मूड, थीम, जिस्ट, इंटेंट या डिस्पोजिशन। खुश मिजाज हो तो खुश टेंडर के हो, गर्म मिजाज हो तो एंग्री टेंडर के हो, और वैसे अगर सैड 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 मिजाज के हो, मतलब दुखनुमा रहते हो, दुखी रहते हो, तो आप सैड टेनर के हो। आगे बात समझ में, जनरल करेक्टर ऑफ समथिंग। ये वर्ड आपकी बोलचाल में काम आने वाला वर्ड है, ध्यान रखना इसको। The tenor of the meeting was positive. Meeting का जो मिजाज था, जो थीम थी, जो मूड था, बड़ा ही पॉजिटिव था। नेक्स्ट वर्ड है बुलवॉक। ये बहुत बार कर चुके हैं। बुलवॉक का मतलब होता है ऐसा सपोर्ट जिसको डिपेंड कर सकें। और बुलवॉक का एक और मीनिंग भी होता है किसी किले की चारों तरफ की दीवारी। जो चारों तरफ की दीवार होती है ना, राजा इसलिए करवाते थे किले के चारों तरफ, फोर्ट के चारों तरफ, कि कोई हमला ना कर पाए, और हमला करे तो हमारी दीवार खड़ी रहे। तो वही तो डिपेंडेबल सपोर्ट है। आ रही ना बात समझ में? चारों चार दीवारी को भी बुलवॉक बोल दो और आपका डिपेंडेबल सपोर्ट है उसको भी बुलवॉक बोल दो। अब ये बुलवॉक के कई सिनोनिम हैं, जैसे mainstay, rampart, bedrock, parapet, linchpin, सब इसके सिनोनिम्स हैं। और ध्यान रखना, ये जो डिपेंडेबल सपोर्ट है ना, इस, इस, इस सारे वर्ड्स के सिनोनिम है ये। डिफेंसिव बाउंड्री वाला अगर मीनिंग लोगे बुलवॉक का, तो इसके सिर्फ दो ही सिनोनिम्स हैं, रैम्पार्ट और पैरापेट। थोड़ा सा मैं अंदर जा रहा हूँ, लेकिन वन वर्ड्स इसी का नाम है। आपसे पेपर में पूछेगा किले की चार दीवारी को वन वर्ड में क्या बोलते हैं, आप बोलोगे सर बुलवॉक का सिनोनिम था बेडरॉक, मैं बेडरॉक लगा के आ जाता हूँ। नहीं, बुलवॉक का सिनोनिम बेडरॉक है, लेकिन सपोर्ट के नाम पे। अगर चार दीवारी वाला मीनिंग लेना है तो रैम्पार्ट और पैरापेट इसके दोनों सिनोनिम्स हैं। चलो आगे बढ़े, बार बार देखो सुनो, दिमाग में बैठ जाएंगे। अगला वर्ड है पैराडाइम। पैराडाइम का मतलब होता है पैरागोन। पैरागोन की चप्पल भी आती है, याद रखना इस वर्ड को, पैरागोन। पैरागोन पैराडाइम दोनों का मतलब है परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ समथिंग, या हिंदी में बोलूं या उर्दू में बोलूं तो मिसाल, ठीक है, मिसाल। India is a paradigm of a stable democracy. India एक मिसाल है एक स्टेबल रहने वाली डेमोक्रेसी का, ठीक है। तो ये वर्ड आप आर्टिकल में आज नहीं देखेंगे, इसका सिनोनिम देखेंगे आप प्रेसिडेंट।
पैराडाइम, प्रेसिडेंट एक ही बात है। एग्जाम्पलर, पैरागॉन, प्रोटोटाइप और एपिटमी, ये चारों एक ही बात करते हैं। लास्ट वर्ड है अपने पास हैकल। इस वर्ड को हैगल से कंफ्यूज मत करना, आज की वोकैब हैवी है, है ना। हैकल और हैगल दो अलग अलग वर्ड्स हैं। आर्टिकल में आप देखने वाले हो हैकल को। हैकल का मतलब होता है किसी को परेशान करना, बुली करना, बैजर करना, टॉन्ट करना, डॉग करना, कुत्ते की तरह पीछे पड़ जाना या हाउंड करना। ये डॉग और हाउंड दो वर्ड मैं आपको करवा चुका हूँ। कुत्ते के लिए सिनोनिम है और वर्ब फॉर्म में होता है किसी का कुत्ते की तरह पीछा करने के लिए। तो हैकल का मतलब क्या हो गया? किसी को परेशान करना, छेड़ना, चिढ़ाना। अब जो दूसरा वर्ड है ना हैगल, इसका मतलब होता है मोल भाव करना। जो सब्जी वाले से करती है ना औरतें, नहीं नहीं पाँच की नहीं साढ़े चार की लगाओ, तो वो वाला जो काम होता है वो कहलाता है हैगल, और ये वाला काम जो होता है छेड़ने वाला, ये कहलाता है हैकल। आज हैकल वर्ड आएगा आर्टिकल में। The reporters heckled the minister over his alleged involvement in the scandal. Reporters ने हैकल किया, परेशान किया, बुली किया, छेड़ा, डॉग किया मिनिस्टर को उसकी कथित इन्वॉल्वमेंट के लिए जो थी इस स्कैंडल में, इस कांड में। चलो जी, पाँच छह वर्ड्स हैं, डिटेल में हो गए। आ जाओ आर्टिकल पे, एक समरी आपको दे दें किस बारे में लिखा हुआ है पता लगे। समरी बड़ी आसान है। अभी अभी डेटा आया है सरकारी, और उस डेटा से पता लगा है जितने सेशंस होने चाहिए उतने सेशन इंडिया में नहीं होते हैं हमारी पार्लियामेंट में। अब सोचो, पार्लियामेंट ही पूरे देश को चलाती है, कानून बनाती है, और सेशंस ढंग से हो नहीं रहे। फिर डेटा से एक और बात पता लगी, जो सेशंस हो रहे हैं वहाँ पे सिर्फ कुत्ते बिल्ली का खेल होता है, आपस में होती है लड़ाइयाँ। इस वजह से अच्छे अच्छे मुद्दों पे बहस नहीं हो पाती। अब बहस नहीं होगी तो वो कानून ऐसे ही बन जाते हैं और बाद में उनके ऊपर बड़े-बड़े आंदोलन होते हैं। मैं बात कर रहा हूँ कृषि कानूनों की। अब ये आर्टिकल यही कह रहा है कि इस चीज़ को बंद करना पड़ेगा और इसके लिए दोनों जिम्मेवार हैं, बीजेपी भी और ऑपोजिशन भी। लेकिन ज़्यादा जिम्मेदारी आती है बीजेपी के ऊपर, जो भी रूलिंग पार्टी होती है उसके ऊपर। ऑपोजिशन को भी ध्यान रखना है, ये देश का मामला है, सियासत कम से कम होनी चाहिए। बस आज का यही समरी है। टोन एनालिटिकल एनालाइज कर रहा है पूरे मामले को, साथ में सजेस्टिंग सजेस्ट कर रहा है दोनों पार्टीज को क्या करना चाहिए। शुरू करें आर्टिकल को। चलो, ये पेन वाला बताना, थोड़ा आपको और अच्छा लगेगा पेन से, है ना। मैंने अब लेना शुरू कर दिया हाथ में पेन को। कह रहे the refrain that standards of parliamentary functioning have taken a beating in recent years is not without merit. कह रहे जो रिफ्रेन है ना, रिफ्रेन, अब ये रिफ्रेन वर्ड को मैं तोड़ के बताऊंगा अभी। रिफ्रेन का मीनिंग होते हैं दो। अभी यहाँ जो मीनिंग लगा उसका मतलब है कंप्लेंट। और कैसी कंप्लेंट भाई? ऐसी कंप्लेंट, ऐसी शिकायत जो बार बार आती है। कह रहे बार बार आने वाली जो शिकायत है रिफ्रेन है। और कौन सी शिकायत? दैट लगा के बता रहा है कि जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो लेवल है, और किसका? हमारी पार्लियामेंट की फंक्शनिंग का, हमारे संसद की का, काम करने की ताकत का।
कह रहे ये जो स्टैंडर्ड है, ये जो लेवल है, इसने टेक किया है एक बीटिंग को। टेक अ बीटिंग का मतलब होता है किसी चीज़ का बहुत गिर जाना। आपको मार पड़ी तो आप नीचे गिरोगे ना, तो स्टैंडर्ड्स ने भी बीटिंग को लिया है, स्टैंडर्ड्स भी नीचे आ गए हैं। अच्छा जी, कब आए हैं जी? ये आए हैं आजकल में ही, इन रिसेंट ईयर्स में। कह रहा है ये जो कंप्लेंट है, रिफ्रेन है, ये रिफ्रेन विदाउट मेरिट नहीं है। मेरिट का मतलब होता है दम, मेरिट का मतलब होता है क्वालिफिकेशन, किसी चीज़ के अंदर की एडवांटेज। तो ये रिफ्रेन जो है ना, बिना दम की नहीं है, ये कंप्लेंट बिल्कुल जायज़ है। आ गई बात समझ में? विदाउट मेरिट, बिना दम के नहीं है। स्ट्रक्चर देखेंगे सेंटेंस की। रिफ्रेन आपका सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है। स्टैंडर्ड्स आपका सब्जेक्ट है, हैव टेकन इसकी बीटिंग है, हैव टेकन अ बीटिंग इसकी वर्ब है। टेक अ बीटिंग एक फ्रेज होता है English में, किसी चीज़ का नीचे गिर जाना, किसी चीज़ का लेवल नीचे आ जाना। स्टैंडर्ड्स प्लूरल है इसलिए वर्ब प्लूरल है, हैव से बनी है। रिफ्रेन सिंगुलर है इसलिए वर्ब भी सिंगुलर है, इससे बनी है। अब देख लो फटाफट इस रिफ्रेन नाम के वर्ड को इस तरीके से याद रखना है, जिंदगी भर दिमाग में बैठा रहे। रिफ्रेन आपने आज तक सुना होगा वर्ब, मैं आपको आज बता रहा हूँ रिफ्रेन एक नाउन भी है, ठीक है, या नाउन कर लेना। वर्ब फॉर्म में रिफ्रेन का मतलब होता है किसी को पाबंद करना, किसी पे पाबंदी लगाना। नाउन फॉर्म में रिफ्रेन का मतलब होता है किसी कंप्लेंट को जो बार बार की जा रही हो उसको बोलते हैं रिफ्रेन। बार बार की शिकायत बुलाती है रिफ्रेन। इसको नैगिंग भी बोलते हैं, ठीक है, नैगिंग, नैगिंग। चलो अब यूज करके देखते हैं। The teacher refrained the students from using their cellphones. Teacher ने पाबंदी लगा दी बच्चों पे, स्टूडेंट्स पे, उनका फ़ोन यूज़ करने से। तो वर्ब फॉर्म में रिफ्रेन अपने बाद में फ्रॉम लेता है और जिस चीज़ की पाबंदी लगाई जाती है उसको वर्ब की आईएनजी फॉर्म से बताया जाता है। इतना तो शायद आप जानते ही होंगे। अब इसका नाउन फॉर्म देखते हैं। Economic inequality is an eternal refrain. आर्थिक यानी इकोनॉमिक, इनइक्वालिटी यानी समानता, असमानता। आर्थिक असमानता जो है, इम्बैलेंस जो है, ये एक सदा रहने वाली इटर्नल सी रिफ्रेन है, कंप्लेंट है। और किसके खिलाफ? पूंजीवाद के खिलाफ, अगेंस्ट द कैपिटलिज्म। समझ में आ गई बात? कैपिटलिज्म से एक ही शिकायत है, सब कुछ इसमें बढ़िया है, लेकिन जो अमीर हो गया वो अमीर होता रहेगा और जो गरीब हो गया उसका कोई अंत नहीं है ना। तो ये रिफ्रेन है, बार बार की शिकायत है। याद रहेगा ये वर्ड, दोनों मीनिंग दिमाग में बिठा लेना। दूसरा है नाउन। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा है in terms of the time spent on deliberating legislation, comma. ये सेंटेंस है ना लंबा है देखो, और मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ इस सेंटेंस को पढ़ना बहुत टेढ़ा काम है। आप इसको पढ़ोगे ना तो आपको समझ नहीं आएगा किससे क्या मिला हुआ है। मुझे भी दो मिनट लग गए इसको पढ़ने में। चलो अब इसको ब्रेक करके देखना है, ठीक है। कह रहा है इन टर्म्स ऑफ, इस रूप में, इस टर्म्स में। अच्छा भाई किस रूप में? उस वक्त के, उस टाइम के जो स्पेंड किया गया है, और किस पे ऑन लगा के बता रहा है, डेलिबरेट करने में, विचार विमर्श करने में, बातचीत करने में गहरे से लेजिस्लेशन के ऊपर, देश के कानून के ऊपर। लेजिस्लेशन मतलब लॉ।
कह रहा अगर इस रूप में आप देखें ना, उस वक्त के रूप में देखें जो वक्त इस काम पे लगाया गया। अच्छा, और किस काम पे लगाया गया जी? ये लगा रहा है आगे कोमा लगा के बता रहा है, the conduct of fruitful debates both in tone and tenor. एक वक्त लगाया गया डेलिबरेट करने पे लेजिस्लेशन को, दूसरा जो वक्त लगाया गया कंडक्ट करने पे, बुलाए जाने पे। कंडक्ट करना मतलब एग्जीक्यूट करना, बुलाना मीटिंग को, डिबेट को। कह रहे जो बुलाया गया, एग्जीक्यूट करवाया गया, जो कंडक्ट करवाया गया सार्थक डिबेट्स का, फ्रूटफुल या मीनिंगफुल डिबेट्स का। और ये फ्रूटफुल कैसे हैं? दोनों ही तरीके से, बोथ अपनी टोन में भी और अपने मिजाज में भी। ये बोलने में भी अच्छी थी डिबेट, सुनने में भी अच्छी थी, और इनका इंटेंट, इनकी थीम भी अच्छी थी। कह रहा है एक तो इस रूप में देखा जाए तो, अब यहाँ पे बात होगी खत्म, अब एंड लग गया। और कह रहा है दूसरा देखा जाए उस in the quality of discussion, quality में डिस्कशन की जैसी डिस्कशन होती है। अच्छा, और किस चीज़ की quality? Quality of the reliance and participation of expert opinion. जो रिलायंस और पार्टिसिपेशन आया, देखो रिलायंस का मतलब होता है भरोसा, पार्टिसिपेशन का मतलब होता है भागीदारी, और किसका? एक्सपर्ट ओपिनियन का, विशेषज्ञों की राय का। और कैसे आया? ये आया through the agency of, through the agency of का मतलब होता है वाया या विद द हेल्प ऑफ, की मदद से। और मदद किसकी? स्टैंडिंग एंड पार्लियामेंट्री कमेटीज। अच्छा, कह रहा है बिसाइड्स अदर फैक्टर्स, ये सब चीजें जो है दूसरे फैक्टर्स के बिसाइड हैं, और भी कई सारे फैक्टर्स हैं। कह रहा है अगर इन सब चीजों की बात करें ना, इस रूप में कितनी डिबेट्स हुई और इस रूप में क्वालिटी इसकी, इसकी, इसकी कैसी है, इसके और इसके जरिए। कह रहा अगर देखा जाए दूसरे फैक्टर्स के साथ साथ इन चीजों को, कह रहा है parliamentary sessions have been found to be wanting. Parliamentary session जो है वो पाए गए हैं इनएडिक्वेट, या तो वो पूरे ढंग से हुए नहीं हैं और या फिर वो हुए हैं तो ढंग से नहीं हुए हैं, या तो संख्या कम है या उनकी क्वालिटी कम है। आगे बात समझ में, वांटिंग हर वो चीज़ है जिसका आकार, जिसका साइज, जिसकी इंपॉर्टेंस कम होती है, जिसमें कोई चीज़ मिसिंग होती है। लंबा सेंटेंस था, देखो बहुत चीज़ें इसमें उलझी हुई थी, एक बार रिपीट कर रहा हूँ फिर आगे बढ़ना है स्ट्रक्चर देख करके। इस रूप में जो है वक्त का जो लगाया गया था बातचीत करने में लेजिस्लेशन कानून के ऊपर, और जो वक्त लगाया गया था बुलाए जाने में, कंडक्ट करवाए जाने में सार्थक बहसों को, डिबेट्स को, और ऐसी बहस जो सार्थक है अपनी टोन और अपने मिजाज दोनों में। कह रहे एक तो इस रूप में, दूसरा अगर क्वालिटी को देखा जाए, इन द क्वालिटी जो है डिस्कशन की, रिलायंस की और पार्टिसिपेशन की, बातचीत की, भरोसे की और भागीदारी की, और ये है एक्सपर्ट ओपिनियन की, विशेषज्ञों की राय की, और ये होती है थ्रू द एजेंसी ऑफ के जरिए, थ्रू द एजेंसी ऑफ के जरिए स्टैंडिंग और पार्लियामेंट्री कमिटीज़ के, पार्लियामेंट की इन खास कमिटीज़ के। अगर दोनों ही तरीके से देखा जाए तो दूसरे कई फैक्टर्स के अलावा इन दोनों चीज़ों में पार्लियामेंट्री सेशन जो है इंडिया के वो पाए गए हैं वांटिंग, अपने आप में कमतर, अपने आप में इनएडिक्वेट।
सेशंस है सब्जेक्ट, हैव बीन फाउंड इसकी वर्ब है, passive voice, perfect tense, have been plus में वर्ब की थर्ड फॉर्म। टेनर का मतलब जानते हैं आप, मिजाज, जिस्ट, है ना, डेलिबरेट करना, मंत्रणा करना, पॉन्डर करना, रूमिनेट करना, सब इसके सिनोनिम्स हैं। थ्रू द एजेंसी ऑफ, ये बहुत ही अच्छा और एडवांस फ्रेज है, इसका मतलब होता है की मदद से, with the help of. Use करके दिखा देता हूं मैं आपको, एक सेकेंड रुक जाओ। हम्म, ए इसको थोड़ा सा बीच में लाते हैं, चलो जी। थ्रू द एजेंसी ऑफ मतलब विद द हेल्प ऑफ या by way of. She got this job through the agency of her looks. उसको ये नौकरी मिली और किसके जरिए, उसके लुक्स के जरिए, अपने लुक्स की हेल्प से, अपनी सुंदरता की वजह से उसको ये जॉब मिली। आई बात समझ में? तो ऐसे आप इसको यूज करते हैं। You can learn anything through the agency of books. आप कुछ भी सीख सकते हैं अच्छी किताबों की एजेंसी से, अच्छी किताबों की मदद से, through the agency of, via या बाय वे ऑफ बुक्स। चलिए ये फ्रेज को यूज करना सीखना, एक सेंटेंस आपके सामने छोड़ रहा हूँ। स्मार्टफोन के जरिए या स्मार्टफोन्स के जरिए अब हर स्टूडेंट घर बैठे पढ़ सकता है। इसी फ्रेज को यूज करना है थ्रू द एजेंसी ऑफ को, ठीक है। स्मार्टफोन्स के जरिए अब हर स्टूडेंट घर बैठे पढ़ सकता है। यूज करो और इंग्लिश में लिखो, कमेंट्स में डालना, चेक करेंगे कितने लोगों का सही कितने लोगों का गलत। चलो आगे बढ़ते हैं। अ, हम्म, कह रहे much of this deterioration is a consequence of representatives of political parties utilizing parliament more to showcase political spectacle. कह रहे ज़्यादातर जो डिटेरियोरेशन आया है, डिटेरियोरेशन आप जानते हैं वर्सनिंग, किसी चीज़ के जो है क्वालिटी में गिरावट। कह रहा है ज़्यादातर जो क्वालिटी में गिरावट आई है, डिटेरियोरेशन आया है, ये एक कॉन्सिक्वेंस है, एक नतीजा है। और किसका? ये है उस रिप्रेजेंटेटिव्स का जो है पॉलिटिकल पार्टियों के, पॉलिटिकल, पॉलिटिकल पार्टियों के प्रति जो है प्रतिनिधियों का। कह रहा है ये कॉन्सिक्वेंस है इन प्रति, प्रतिनिधियों के यूटिलाइज करने का, इस्तेमाल में लेने का पार्लियामेंट को। और कह रहा है ज़्यादा मोर, क्यों? शोकेस करने के लिए, दिखाने के लिए अपने राजनीतिक नज़ारे को, पॉलिटिकल स्पेक्टेकल को, कि देखो हम कैसे बात करते हैं, देखो हम कैसे काम को रुकवा देते हैं। तो ये वजह है ज़्यादातर इस डिटेरियोरेशन की। सारे नेता जो हैं अपनी सियासत चमकाने की कोशिश करते हैं और बजाय किसके, पार्लियामेंट को ज़्यादा यूज़ में लेते हैं। इसमें बजाय देन यूज़ करने के पार्लियामेंट को एक फोरम के तौर पे, एक प्लेटफॉर्म मंच के तौर पे जो है कुछ गहन सीरियस लेजिस्लेटिव फंक्शनिंग का, कानून निर्माण की जो है कामगिरी का। आई बात समझ में? तो कानून वानून नहीं बनाते हैं ये, वहाँ पार्लियामेंट में आते हैं और बड़ी-बड़ी बहस करने आते हैं। इस तरीके से बहस करेंगे कि काम रुक जाए। पॉलिटिकल स्पेक्टेकल दिखाना ही, नज़ारा दिखाना ही इनका सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव होता है।
सेंटेंस के स्ट्रक्चर देखेंगे, मच सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है, कॉन्सिक्वेंस का मतलब है नतीजा, रिप्रेजेंटेटिव मतलब प्रतिनिधि, अच्छा स्पेक्टेकल का मतलब होता है नज़ारा, ऑप्टिक्स है ना, किसी चीज़ के लिए जो आपका समझ गए ना नज़ारा, ऑप्टिक्स बोलते हैं इसको। फोरम का मतलब आप जानते हैं मंच या प्लेटफॉर्म। फटाफट से दो ग्रामर रूल्स हैं उनको नज़र डालते हैं। फोरम एक सिंगुलर वर्ड है, आप जानते हैं। Forum, bacterium, podium, stadium, medium, addendum, जिनके लास्ट में ऐसे अम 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 आ रहा है ना, ये सब सिंगुलर है। अब यहाँ भी देख रहे हो आप एज अ फोरम, अ लगा हुआ है। अगर इनका प्लूरल बनाना हो तो कैसे बनाया जाए, कैसे बनाया जाए जी? सबको आना चाहिए, बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है ये। देखो प्लूरल बनाने का सिंपल सा तरीका है, अम को निकाल दो और इसकी जगह लगा दो ए, तो फोरम का बन जाएगा फोरा, बैक्टीरियम का बन जाएगा क्या बन जाएगा बैक्टीरिया, क्राइटेरियन का बन जाएगा क्राइटेरिया, क्राइटेरियन आना वैसे क्राइटेरिया, मीडियम का बन जाएगा मीडिया, और वैसे ही स्टेडियम पोडियम का बन जाएगा स्टेडियम और पोडिया, स्टेडिया और पोडिया। तो याद रखना इनको सिंगुलर प्लूरल कैसे बनाना है, ये अलग टाइप के नाउन्स हैं, थोड़े से इरेगुलर तरीके से चलते हैं। अगला जो ग्रामर कॉन्सेप्ट है वो यहाँ है स्पेक्टेकल पे। देखो ये स्पेक्टेकल जो वर्ड है ना, जिसका मैंने आपको मीनिंग अभी बताया, साइट, नज़ारा, ऑप्टिक्स, ये तभी होगा जब ये सिंगुलर हो। सिंगुलर मतलब पीछे एस ना आ रहा हो। अगर आपको एस लगाना है इस वर्ड के पीछे तो इसका मीनिंग हो जाएगा सन आई ग्लासेस, यानी चश्मा। बात समझे मेरी? सिंगुलर में इसका मीनिंग कुछ और है इस वर्ड का, प्लूरल में कुछ और है। सिंगुलर में बॉय का मतलब होता है लड़का, प्लूरल में बॉयज का मतलब होता है लड़के। लेकिन स्पेक्टेकल का प्लूरल बनाओगे तो नज़ारे नहीं बनेगा, स्पेक्टेकल का प्लूरल बन जाएगा चश्मा। तो ऐसे वर्ड्स आपको दिमाग में बिठाने हैं जिनका प्लूरल बनते ही उनका मीनिंग चेंज हो जाता है। अब ऐसे कौन से वर्ड हैं, आओ फटाफट से नजर डालते हैं। ये सारे वर्ड्स हैं इस शीट में। Premise, premises, iron, irons, water, waters. Premise का मतलब है आधार, प्रीमाइसिस का मतलब होता है बाउंड्री, आयरन का मतलब है लोहा, आयरन्स का मतलब होता है जंजीरें, वाटर का मतलब है पानी, वाटर्स का मतलब है समुद्री सीमा किसी देश की या फिर किसी नदी नाले समंदर का पानी, उसको भी वाटर्स बोलते हैं। जैसे वाटर्स ऑफ गंजीज, गंजीज मतलब गंगा नदी को गंजीज बोलते हैं अंग्रेजी में, द वाटर ऑफ गंजीज, गंगा नदी का पानी। याद आ गई बात, समझ में आ गई? स्पेक्टेकल अभी बताया था नज़ारा, स्पेक्टेकल्स मतलब ग्लासेस, चश्मा। ब्लाइंड एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है जो देख ना पाए, विजुअली चैलेंज्ड हो, अंधा हो। ब्लाइंड्स का मतलब होता है पर्दे, ठीक है। अब आप बोलो जी एक पर्दा है मेरे पास तो मैं क्या लिखूंगा, तब भी ब्लाइंड से लिखना है, वन पीस ऑफ ब्लाइंड्स लिख दो।
पंगे नहीं लेने इस वर्ड के साथ। पर्दे के मतलब मतलब है ब्लाइंड्स, ऐसे ही यूज करना है कर्टन्स। वुड मतलब मटेरियल, वुड्स का मतलब है फॉरेस्ट, वुड मतलब लकड़ी, वुड्स का मतलब है जंगल। और एक वुड्स का मतलब होता है खतरा यानी कि डेंजर्स। जैसे आपने सुना होगा she is out of woods, वो अब खतरे से बाहर है। तो वुड्स, वुड से लिखोगे, she out of would नहीं लिखोगे, पीछे एस लगाना पड़ेगा। मैनर का मतलब है तरीका, मैनर्स का मतलब है तमीज, एटिक्वेट्स। प्लास्टिक का मतलब है प्लास्टिक मटेरियल, प्लास्टिक का मतलब है प्लास्टिक बनाने की कला। तो ये पाँच सात दस हैं, दिमाग में बैठा लो, बार बार इन पे क्वेश्चंस बनेंगे, आज के क्विज में भी देखा जाएगा। यहाँ भी वही हुआ है, क्या हुआ जी यहाँ पे, यहाँ पे लगाया गया है स्पेक्टेकल को, नज़ारे को। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है this practice was given primacy by the BJP, by the Bharatiya Janata Party during the UPA alliance's tenure in government. कह रहे हैं ये जो पूरी प्रैक्टिस है, ये जो प्रथा है, ये जो हमने ऊपर देखी है, इसको प्रेमेसी दिया गया था, इसको प्रधानता दी गई थी। प्रेमेसी मतलब किसी को प्राइम बना देना, और किसके द्वारा, बीजेपी के द्वारा दी गई थी। और कब दी गई थी, यूपीए सरकार के अलायंस के गठबंधन के टेन्योर के दौरान, during the UPA tenure. Tenure का मतलब होता है कार्यकाल, और ये टेन्योर था कहाँ पे, इन गवर्नमेंट ऑफ कोर्स सरकार में। तो ऐसा हुआ था। कह रहा है and has now been copied by the Congress and other parties. कह रहा है अब इसको कॉपी कैट करके कॉपी कर लिया गया है कांग्रेस और दूसरी पार्टीज के द्वारा, जो अब बीजेपी के सामने अपोजिशन में बैठी हैं। अब ये कौन सी पार्टीज है भाई, ये वो पार्टीज हैं who are utilising the houses more and more as arenas of protest. अब ये वो पार्टियां हैं जो इस्तेमाल में ले रही हैं दोनों हाउसेज को, लोकसभा और राज्यसभा को, और कैसे ले रही हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, मोर एंड मोर, और कैसे, अरेना के तौर पे, प्रोटेस्ट के अखाड़े के तौर पे, विरोध के। तो विरोध का अखाड़ा बना दिया इसको कांग्रेस ने और दूसरी पार्टीज ने, और ये प्रथा शुरू की थी बीजेपी ने आज से दस साल पहले। समझ में आ गया सेंटेंस। प्रैक्टिस की वर्ब है was given, again passive voice में वॉज प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। प्रैक्टिस को प्रेमेसी दी गई थी। पॉलिटिकल पार्टीज के आगे हमेशा द लगाएं, देखो बीजेपी के आगे द आ रहा है, कांग्रेस के आगे द आ रहा है। टेन्योर का मतलब होता है कार्यकाल, क्या होता है जी, कार्यकाल, पीरियड ऑफ सर्विस। प्रैक्टिस की एक और वर्ब भी है एंड कंजंक्शन के बाद, और इस वर्ब का नाम है has now been copied. Now यहाँ पे एडवर्ब है, पहली पहली जो हेल्पिंग वर्ब है एडवर्ब को उसके बाद रखा जाए, समझ लेना इस चीज को। देखो ये एडवर्ब है नाउ, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पे इसको नहीं रखा, यहाँ रखा। तो ध्यान क्या करना है, एडवर्ब्स को सेंटेंस में पहली हेल्पिंग वर्ब के बाद रखना है, चाहे पांच हेल्पिंग वर्ब्स आ रही हो कोई मतलब नहीं है उससे, अपने को पहली के बाद में एडवर्ब को प्लेस करना है। चलो आगे बढ़े। हु की वर्ब है आर यूटिलाइजिंग, हुआ है अदर पार्टीज और कांग्रेस के लिए। चलो ये वन वर्ड है अरेना। अरेना का मतलब क्या होता है जी, अखाड़ा। अखाड़े को बोलते हैं इंग्लिश में वन वर्ड फॉर्म में अरेना। आगे जी कह रहा है, थोड़ा सा इसको फोकस में लाएं, कह रहा है जी disruption has become the norm. Disruption जो है, डिस्टर्बेंस जो है, अब वो नियम या नॉर्म बन चुकी है। कायदा यही है संसद का कि डिस्टर्बेंस हो, ऐसा वहाँ के नेताओं ने मान ही लिया है। और कैसे माना है? With the opposition seeking to use the debates as a ploy to gain publicity. ये काम हो रहा है ऑपोजिशन के सीक कर लेने के साथ ही। सीक का मतलब है चाहना या किसी चीज़ को पाने की कोशिश करना। ऑपोजिशन के इस चीज़ को सीक करने के साथ ही, चाहने या पा लेने की कोशिश करने के साथ ही जो है यूज़ करने का संसद में होने वाली डिबेट्स को, बहसों को एक प्लॉय के तौर पे, एक गिमिक के तौर पे, एक पैंतरे के तौर पे जो है पब्लिसिटी को गेन करने का। अब ये काम कैसे हो रहा है जी, ये बता रहा है एम डैश लगा के। ये काम हो रहा है just as the BJP did earlier, बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले बीजेपी किया करती थी दस साल पहले। कह रहे but nonetheless even more damaging to the legislative business with the ruling party choosing to pass bills without adequate discussion. कह रहे लेकिन फिर भी ये ऊपर वाली बात तो देख ली भाई, सब घटिया हैं, पहले वो थे अब ये हैं, पहले वो उल्टे काम कर रहे थे अब ये कर रहे हैं, ये बात तो ठीक है, सारी बात हमने समझ ली। कह रहे इसी के साथ ही हुआ क्या, नॉनदलेस। नॉनदलेस का मतलब है डिस्पाइट एवरीथिंग, इन सब बातों को भूल भी जाओ तो। कह रहे और भी ज़्यादा जो डैमेजिंग है, जो परेशान करने वाली चीज़, नुकसान करने वाली चीज़ है, और किसके लिए, लेजिस्लेटिव बिजनेस के लिए, कानून के निर्माण के बिजनेस के लिए, टू लगा के बता रहा है। कह रहा है वो हो क्या रहा है, वो हो रहा है विद के साथ ही रूलिंग पार्टी के, बीजेपी के चूज कर लेने के इस चीज़ को कि वो पास करेंगे बिल्स को, कानूनों को बनाएंगे, और कैसे बनाएंगे, विदाउट, बिना पूरी पर्याप्त बहस के, एडिक्वेट डिस्कशन के। तो ये सब उल्टे काम हो रहे हैं, लड़ाइयाँ खूब होती हैं। और इससे भी ख़राब चीज़ ये है, बीजेपी ने सोच लिया है, रूलिंग पार्टी ने, कि बिल्स को ऐसे पास करवाना है कि उस पर बहस ही ना होने दे, ना बहस होगी ना, समझ गए ना। चलो, डिसरप्शन की वो है हैज़ बिकम, नॉर्म का मतलब है कायदा, सीकिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है, ऑपोजिशन के लिए आया है। बीजेपी की वर्ब है डिड, बीजेपी के द लगाना है आगे, कोई भी पार्टी हो उसके आगे द को लगा देना। प्लॉय का मतलब होता है पैंतरा, मैन्यूवर, टैक्टिक। ये मैन्यूवर वर्ड की स्पेलिंग आपको देखनी पड़ेगी, बार बार लिखो, जितनी बार लिखोगे तभी दिमाग में बैठेगी। क्या स्पेलिंग है इसकी? इसकी स्पेलिंग की ट्रिक है जी मैनो, मैनो, और फिर लिख दो ई यू व्रे, मैनो मैनो ई यू व्रे, ऐसे बोलोगे और ऐसे लिखोगे तभी ये स्पेलिंग दिमाग में बैठेगी। स्पेलिंग एरर में ऐसी स्पेलिंग ही पूछी जाती है। नॉनदलेस का मतलब होता है डिस्पाइट एवरीथिंग, सब चीज़ों के बावजूद। कह रहे other unseemly scenes in parliament last week, अब लगा रहे हैं यहाँ पे डैश और इसके बीच में कई सारी चीज़ें बताएगा। अब ये बीच वाला सारा छोड़ दो, ठीक है, इस डैश से इस डैश के बीच का अलग से कर दो, बाकी का पढ़ेंगे। कह रहे हैं other unseemly scenes in the parliament last week have also exemplified the drastic fall in standards. कह रहे दूसरे कई ऐसे नज़ारे जो थे, ऑप्टिक्स जो थे, सीन्स जो थे, जो अनसीमली थे, इनअप्रोप्रिएट थे। अनसीमली मतलब जिसको आप देख रहे हो तो बहुत बुरी चीज़ है वो, है ना, इनडिसेंट। और कहाँ पे? हमारी पार्लियामेंट में। और कब हुए? पिछले ही हफ्ते हुए।
कह रहा है इन्होंने भी एग्जाम्पलीफाई किया है, इन्होंने भी एग्जाम्पल दिया है, उदाहरण दिया है, मिसाल दी है एक बहुत ही ड्रास्टिक फॉल की, एक बहुत ही बड़ी गिरावट की हमारे पार्लियामेंट के मूल्यों में, स्टैंडर्ड्स में। अब देखो बीच में ये सारी घटनाएँ बता देगा, लास्ट वीक जो जो हुई थी इसके बीच में सारे तमाशे यहाँ दिखाएगा। कह रहा है the furore over a stray usage of a term by Congress leader Adhir Ranjan Chowdhury. कह रहा है बात कर रहा है उस गुस्से की, फिरोर की। फिरोर का मतलब एंगर, जो हुआ था एक ऐसी यूज पे, एक ऐसी टर्म की जो थी स्ट्रे। ऐसा इस्तेमाल किया गया एक शब्द का जो था बड़ा ही एमलेस। स्ट्रे का मतलब होता है भटका, भटका हुआ। तो भटका हुआ इस्तेमाल किया गया था एक वक्त, एक जो है टर्म का, एक जो है वर्ड का, और किसके द्वारा? कांग्रेस के लीडर अधीर प्रधान अधीर रंजन चौधरी के द्वारा। अब ब्रैकेट में बता रहा है ही हैज अपोलोजाइज्ड, उन्होंने माफी भी मांगी है इस काम के लिए। और दूसरा काम क्या हुआ? And then the heckling of Congress president Sonia Gandhi. कह रहा है और इसके बाद में जो हैकलिंग हुई थी, जो बुली हुई थी, जो चिढ़ाया गया था कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी को। तो ये सारे काम पिछले अनसीमली जो हैं हमारी पार्लियामेंट में एग्जाम्पलीफाई कर रहे हैं वहाँ की गिरती हुई फॉल को। सीन्स आपका सब्जेक्ट है, हैव ऑल्सो एग्जाम्पलीफाइड इसकी वर्ब है। पहली हेल्पिंग वर्ब के बाद में ही एडवर्ब को लगाया जाता है। ही की वर्ब है हैज अपोलोजाइज्ड, ही आया चौधरी के लिए। फिरोर मतलब गुस्सा, स्ट्रे का मतलब है एमलेस, भटका हुआ। हैकलिंग आप ऑलरेडी जानते हैं, किसी को बुली करना, परेशान करना। इससे बिल्कुल अलग वर्ड है हैगल, जिसका मतलब होता है किसी को मोल भाव करना, है ना, अलग वर्ड है वो हैगल। चलो आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। कह रहे the officials in charge of maintaining decorum and order meanwhile have chosen to take punitive actions in suspending 27 MPs। कह रहे जो अधिकारी हैं, कौन अधिकारी भाई? जो इन चार्ज ऑफ हैं, इसको जिनको चार्ज मिला हुआ है, और क्या करने का? मेंटेन करने का डिकोरम को। डिकोरम का मतलब होता है सही बर्ताव, सही पर्यावरण, सही वातावरण। कह रहे जो अधिकारी हैं जिनको ये काम करने का, डिकोरम को मेंटेन करने का चार्ज मिला है, और किसको मेंटेन करने का? ऑर्डर को। ऑर्डर का मतलब होता है नियम, कानून, कायदा। कह रहा है इसी बीच उन्होंने ना मीनवाइल, इसी बीच चूज किया है, इस विकल्प को चुना है, और वो विकल्प क्या है? ले लेना, टेक कर लेना प्यूनिटिव एक्शन को, ऐसे एक्शन को जिसमें पनिशमेंट हो। और किस काम में? इन सस्पेंडिंग, सस्पेंड करने में 27 एमपीज को, 27 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को। अब कोमा लगा के बता रहा है, कह रहा है many for the entire sea monsoon session. कह रहा है ज़्यादातर इनमें से हो जाएँगे पूरे मानसून सेशन के लिए ही जो है सस्पेंड। और क्यों? जस्ट फॉर डिस्प्लेइंग प्लेकार्ड्स, महज जस्ट फॉर के लिए, और क्या के लिए? दिखाने के लिए प्लेकार्ड्स को। प्लेकार्ड का मतलब क्या होता है? साइन बोर्ड, एक नोटिस बोर्ड जिस पे आपने कुछ लिखा हुआ और बार बार उसको दिखा रहे हो। कह रहा है ऐसा ऑफिशियल्स ने चूज किया है, 27 लोगों को फटाफट सस्पेंड कर दिया, सिर्फ वो प्लेकार्ड्स दिखा रहे थे, इसी बात पे उन्होंने उसको मतलब जो है प्यूनिटिव एक्शन दे दिया। अब ये काम कैसे हुआ?
Giving an impression that they would brook no protest from the opposition. ये काम इन ऑफिशियल्स ने किया गिव करते हुए इस इंप्रेशन को कि ये ऑफिशियल्स ब्रूक नहीं करेंगे। ब्रूक का मतलब होता है टॉलरेट करना, बेयर करना, सहना। ये नहीं सहेंगे किसी भी प्रोटेस्ट को अपोजिशन की तरफ से। और कह रहा है in turn, in turn furthering the hostility towards the ruling party. और ये जो काम इन्होंने किया है ना, इस तरीके से गिव करते हुए इस इंप्रेशन को, आगे जाकर के इन टर्न इन्होंने फर्दर करते हुए भी किया है। फर्दर का मतलब होता है बढ़ाना और आगे ले जाना, और किसको, शत्रुता को, हॉस्टिलिटी को, दुश्मनी को रूलिंग पार्टी की तरफ, टुवर्ड्स द रूलिंग पार्टी। तो ऐसा हुआ, हमारी रूलिंग पार्टी के ऑफिशियल्स जो हैं 27 एमपीज को सस्पेंड करके बैठे हैं। उनका मानना यही है कि कोई भी ऑपोजिशन का मौका, हम प्रोटेस्ट का मौका इनको नहीं देंगे, और साथ ही साथ अपनी, अपने लिए कड़वाहट को, हॉस्टिलिटी को भी रूलिंग पार्टी के खिलाफ वो फर्दर कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। ऑफिशियल्स की वो है हैव चोजन, प्यूनिटी मतलब जिसमें पनिशमेंट हो, डिकोरम का मतलब होता है सही एनवायरनमेंट, अप्रोप्रिएट बिहेवियर, प्लेकार्ड्स का मतलब होता है साइन बोर्ड जो हाथ में आप ले लेते हो और अपना प्रोटेस्ट बताते हो। दे की वो है वुड ब्रुक, ब्रुक का मतलब होता है किसी चीज़ को सहना, किसी चीज़ को टॉलरेट या पुट अप विद करना। फर्दर करना मतलब आगे बढ़ाना, हॉस्टिलिटी मतलब शत्रुता यानी कि एनिमोसिटी। चलो आगे बढ़े। कह रहा है this has been exacerbated by the ruling party stance on opposition request for a debate on key issues such as price rise. अब कह रहा है ये कम नहीं था, इसके बाद एक और घटना हो गई, इसको एक्सेसरबेट किया गया है। This has been exacerbate, passive voice लगी है यहाँ पे, इसको और बद से बदतर बनाया गया है, और किसके द्वारा, बीजेपी के रूलिंग पार्टी के इस स्टांस, इस पोजीशन के द्वारा। अब पोजीशन बताएगा इसकी बीजेपी की कौन सी है। ये पोजीशन है ऑपोजिशन की रिक्वेस्ट को लेकर के, कोशिशों को जो है ऑपोजिशन की रिक्वेस्ट को लेकर के, जो है एक डिबेट या बहस के लिए इंपॉर्टेंट इश्यूज पे, की मुद्दों पे, जैसे कि एक मुद्दा है प्राइस राइज का, बढ़ती हुई महँगाई का। तो बीजेपी एक तो ऐसा कर रही है, ऊपर से ऑपोजिशन की बात नहीं सुन रही, बहस करने को तैयार ही नहीं है ऑपोजिशन से, तो मामला और जो है बद से बदतर होता जा रहा है। समझ गए, सिंपल सेंटेंस था, दिस की वो हैज बीन एक्सेसरबेटेड, स्टांस का मतलब है पोजीशन। अब आगे बता रहा है, कह रहा है डेटा फ्रॉम द एलएस यानी कि Lok Sabha and the upper house यानी कि Rajya Sabha secretariats showed that suspension of MPs went up 3 times during the BJP's tenure in power. कह रहे जो डेटा आया है लोकसभा और राज्यसभा के सेक्रेटरीट से, दोनों ही सदनों के, दोनों ही हाउसेस की सेक्रेटरी के ऑफिस से क्या डेटा आया है, इस डेटा ने ये हमें दिखाया है शॉर्ट दैट वो ये कि जो सस्पेंशन है हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स का, ये वेंट अप हो गया यानी कि इंक्रीज हो गया, और कितना, 3 गुना हो गया, और कब, during the BJP tenure in power, BJP के कार्यकाल के दौरान पावर के अंदर। अच्छा, किसके मुकाबले 3 गुना हुआ, अब यहां से बताएगा। कह रहा है compared to the previous 8 years, अगर पिछले 8 सालों को आप बीजेपी आने से पहले गिने तो ऐसा हमें डेटा से पता लगा।
डेटा की वर्ब है शोड, सस्पेंशंस की वर्ब है वेंट अप, वेंट अप मतलब बढ़ जाना, टेन्योर मतलब कार्यकाल, पीरियड ऑफ सर्विस, और कुछ इसमें देखने वाला है नहीं। थ्री टाइम्स मतलब थ्राइस यानी कि तीन गुना। सिंपल है ना आर्टिकल। कह रहा है clearly an attempt must be made by parliamentarians to tamp down on this hostility. कह रहा है साफ तौर पे, जाहिर तौर पे एक कोशिश जो है उसको बनाया जाना चाहिए, मस्ट बी मेड होना चाहिए। और किसके द्वारा? हमारे पार्लियामेंटेरियंस के द्वारा। पार्लियामेंटेरियंस कौन है? एमपीज, हमारे एमपीज के द्वारा। अच्छा, क्या किया, क्या करने के लिए? कोशिश होनी चाहिए टैम्प डाउन करने की, to damp down. Tamp down करना मतलब किसी चीज़ की इंटेंसिटी को कम करना। और किसको टैम्प डाउन करना है? इस हॉस्टिलिटी पे, इस कड़वाहट पे, इस दुश्मनी पे। अच्छा, ये काम कैसे होगा जी सारा का सारा? ये काम होगा विद इस चीज़ के साथ ही। The onus on doing so being more on the ruling party. कह रहे ये काम होगा इस चीज़ के साथ ही, और ये चीज़ है जो ऑनस है, जो जिम्मेदारी है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस काम को करने की, ऑन डूइंग सो वो होने के बीइंग ज़्यादा मोर हमारी रूलिंग पार्टी पे, बीजेपी पे, एंड इट्स रिप्रेजेंटेटिव्स और इसके नुमाइंदों पे, इसके प्रतिनिधियों पे। तो अब ज़रूरत आ गई है कि सभी पॉलिटिकल पार्टियां साथ में आएँ और बहस करना बंद करें, कुत्ते बिल्ले की तरह अपनी हॉस्टिलिटी को कम करें और कानून निर्माण का काम करें जिसके लिए उनको चुना गया है। और इसकी जिम्मेदारी रूलिंग पार्टी पे ज़्यादा आती है क्योंकि पावर उनके पास ज़्यादा है। समझ में आ गया सेंटेंस? अटेम्प्ट की वो must be made, tamp down करना मतलब धीमा करना किसी चीज़ को, ऑनर्स मतलब जिम्मेदारी यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी। कह रहे a revocation of, of the suspensions and dialogue will go a long way in mending relations. अब ये काम कैसे होगा? कह रहे अगर रेवोकेशन करवा लिया जाए, रेवोकेशन मतलब किसी चीज़ को डीएक्टिवेट या कैंसिल करना। देखो एक तो वर्ड इंग्लिश में इवोक या इन्वोक, इसका मतलब है एक्टिवेट करना या रोल आउट करना। दूसरा वर्ड है इसका उल्टा रिवोक यानी कि रोल बैक, किसी को डीएक्टिवेट करना। कह रहा अगर रिवोक कर लिया जाए, वापस ले लिया जाए, और किसको, इन सस्पेंशन को, और डायलॉग जो है डायलॉग को भी वापस आ जा, ले लिया जाए, तो कह रहा है ये जो रेवोकेशन है ना ये विल गो होगा, ये जाएगा और बहुत ही आगे तक जाएगा, लंबे रास्ते तक जाएगा, मेंड करने में, रिपेयर करने में आपसी रिश्तों को, रिलेशंस को। तो बीजेपी को अब इन 27 को वापस बुला लेना चाहिए, इससे रिश्ते और अच्छे होंगे in the long run. Revocation समझ गए, विल गो इसकी वर्ब है, लॉन्ग वे मतलब बहुत आगे तक, मेंडिंग मतलब रिपेयर करना किसी चीज़ को। आगे करें as the farmers protest that raged on for more than a year short. कह रहे एज जैसा कि फार्मर्स के प्रोटेस्ट ने, किसानों के आंदोलन ने, अब ये फार्मर्स प्लूरल का पजेसिव बनाया हुआ, ध्यान दे लेना। कह रहे जैसा कि किसानों के आंदोलन ने, और कौन सा आंदोलन, जो रेज ऑन किया, रेज मतलब गुस्सा, ऑन मतलब जारी, जो जारी रहा गुस्से गुस्से में, और कब तक के लिए, फोर लगा के बता रहा है, मोर देन ए ईयर, एक साल से ज़्यादा। कह रहा है जैसा कि इस किसानों के आंदोलन ने जो एक साल से ज़्यादा चला, इसने बताया है, शो किया है। क्या शो किया है? शो ये किया है कि the lack of adequate parliamentary process in deliberating legislation of consequence can result in social conflict. कह रहे हैं कि जो लैक है ना, लैक का मतलब है कमी, और कमी किसकी, पर्याप्त रूप से पार्लियामेंट्री प्रोसेस की, संसद में बात करने की, काम करने की जो सिस्टम है उसकी एडिक्वेसी में जो लैक है, उसकी पर्याप्तता में जो कमी है। और ये किस चीज़ में प्रोसेस कौन सी है, ये प्रोसेस है इन डेलिब्रेट करने में, बातचीत करने में, कानून को लेकर के, लेजिस्लेशन को लेकर के। और कानून कौन सा, वो कानून जिसका कुछ कॉन्सिक्वेंस निकले, वो कानून जड़ा जो बड़ा इंपॉर्टेंट है की है, कॉन्सिक्वेंस वाला है। कह रहा है इसका जो लैक है, इसमें जो कमी है इस टाइप की, ये रिजल्ट इन हो सकती है, इसका नतीजा निकल सकता है सोशल कॉन्फ्लिक्ट, समाज के अंदर झगड़े। कानून अगर ढंग से नहीं बनाओगे ना इंपॉर्टेंट वाले, तो समान, समाज में फूट पड़ जाती है, कहने का मतलब ये। और दूसरा जो रिजल्ट निकलेगा इसका, a democratic deficit in outcomes. इसके जो भी आउटकम्स निकलेंगे, जो भी नतीजे निकलेंगे, उनमें एक डेमोक्रेटिक डेफिसिट होगा, उनमें डेमोक्रेसी, गणतंत्र आपको डेफिसिट के साथ में दिखेगा, थोड़ा सा हिलता हुआ दिखेगा, कमतर दिखेगा। आगे बात समझ में, अच्छे अच्छे सेंटेंसेज हैं सारे। प्रोटेस्ट की वर्ब है शोड, दैट की वर्ब है रेज्ड ऑन, दैट आया प्रोटेस्ट के लिए, लैक यानी कमी की वर्ब है can result in, result in होना किसी चीज़ का कोई रिजल्ट निकल करके आना। ऑफ कॉन्सिक्वेंस एक फ्रेज होता है, इसका मतलब है ऐसी चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट हो, जिसके कॉन्सिक्वेंसेज परिणाम बहुत बड़े बड़े हों। कॉन्सिक्वेंस का सिनोनिम ही आउटकम नाम का वर्ड है, दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स है। कह रहे there are enough tools, mechanisms, structures and precedents in India's parliamentary history. कह रहे इंडिया की पार्लियामेंट्री हिस्ट्री अगर आप देखो, संसद का इतिहास देखो, तो देयर आर इनफ, वहाँ पे इनफ टूल्स, मैकेनिज्म, स्ट्रक्चर्स और प्रेसिडेंट्स हैं। टूल्स का मतलब है उपकरण, तरीके, मैकेनिज्म का मतलब होता है सिस्टम, स्ट्रक्चर का मतलब होता है ढांचे, और प्रेसिडेंट का मतलब होता है मिसाल। तो ये चारों ही खूब हैं, पर्याप्त हैं। अब ये कौन सी चीज़ें हैं चारों की चारों? कह रहे that can be relied on, जिन पे रिलाई अपॉन या ऑन किया जा सकता है, जिन पे निर्भर किया जा सकता है। और किसके द्वारा? By the current set of legislators. आजकल के लेजिस्लेटर्स का करंट सेट, जो आजकल के जो हैं, आजकल की जो खेप है लेजिस्लेटर्स की, उनके द्वारा। अच्छा, क्यों रिलाई ऑन करना है? ये करना है to bring back useful deliberation, useful बातचीत को ब्रिंग बैक करने के लिए, सार्थक बहस को वापस लाने के लिए। तो अगर आपको रास्ता भटक गए हो ना, तो अपना इतिहास पढ़ लो। हमारे पार्लियामेंट्री इतिहास में आप देखोगे कई टूल्स, मैकेनिज्म, स्ट्रक्चर और प्रेसिडेंट आपको मिल जाएंगे, मिसालें मिल जाएंगी, जिसके द्वारा इस काम को आप इजीली आज भी कर सकते हैं।
इन चारों की वर्ब है आर, क्लोज देयर से शुरू हो रहा है, वर्ब के बाद में सब्जेक्ट रखा होता है, ये चारों ही सब्जेक्ट्स हैं। प्रेसिडेंट वर्ड आप देख चुके हो, इसका मतलब होता है मिसाल, पास्ट एग्जाम्पल, पैराडाइम, पैरागोन। इसी से वर्ड बनता है अनप्रेसिडेंटेड, जिसकी कोई मिसाल ना हो। दैट की वर्ब है can be relied on, that आया है इन चारों चीज़ों के लिए, है ना। Rely on, rely upon, depend on, depend upon, ऐसे ही चलती हैं ये सारी की सारी फ्रेजल वर्ब्स। डेलिब्रेशन मतलब बातचीत। चलिए लास्ट सेंटेंस है, कह रहे parliamentarians can realise that the bedrock of a functioning democracy is a flourishing legislature. कह रहा है हमारे पार्लियामेंटेरियंस को, हमारे एमपीज को, संविधान निर्माता, कानून निर्माताओं को इस चीज़ को रियलाइज़ करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। किस चीज़ को रियलाइज़ करना है? दैट वो ये कि जो बेडरॉक है, जो आधार है, जो मेन स्टे है, सबसे बड़ा आधार है एक फ्लरिश, एक फंक्शनिंग डेमोक्रेसी का, एक सही तरीके से काम करने वाले गणतंत्र का, वो क्या है? वो होता है एक ऐसा लेजिस्लेचर, एक ऐसी व्यवस्थापिका, एक ऐसी पार्लियामेंट जो फ्लरिशिंग हो, जो फल फूल रही हो। अच्छे तरीके से पार्लियामेंट काम करेगी तभी देश काम करता है। ये बात सबको जाननी चाहिए, खास करके हमारे पार्लियामेंटेरियंस एमपीज को। इनकी वो होगी मस्ट रियलाइज, बेडरॉक आप जानते हैं, मेन आधार, इसकी वो है इज। फ्लरिशिंग हर वो चीज़ है जो फ्लरिश कर रही हो, थ्राइव कर रही हो, फल फूल रही हो। चलिए आज का आर्टिकल थोड़ा सा हैवी था वोकेबलरी में, ग्रामर ज़्यादा नहीं आई, जितनी भी आई हमने डिस्कस कर ली है। फटाफट से अपने क्विज पे आ जाओ। पांच क्वेश्चंस आप देख रहे हो। सबसे पहले किले की चार दीवारी को क्या बोलते हैं? अगेन इसको बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, आप ऑलरेडी जानते हैं। एक ऐसा फील्ड जहाँ पे कॉन्टेस्ट टेक प्लेस करते हैं, हिंदी में बोले तो अखाड़ा। अखाड़े के लिए कौन सा वन वर्ड आप यूज़ करेंगे? तो अखाड़ा नाम का वर्ड आपको करवा चुका हूँ आर्टिकल में, देख लेना। तीसरे चौथे में दो एरर्स मिलेंगी, बहुत आसान है, मैं आपको छोटे-छोटे उनके एग्जाम्पल दे देता हूँ, हिंट्स दे देता हूँ। पहली एरर मिलेगी इस वर्ड के आसपास और दूसरी एरर्स मिलेंगी आपको, एरर मिलेगी इंजूरियस नाम के वर्ड के आसपास, ठीक है। देख लेना कहाँ एरर्स है, कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ, वहाँ से चेक कर सकते हो। पांचवा फिलर है, फिलर में आपसे पूछा है हैगल और हैकल, इन दोनों वर्ड्स में क्या डिफरेंस है। तो शुरू में ही करवा दिए आपको हैगल और हैकल क्या कहते हैं, सही वर्ड को सही मीनिंग के साथ में आपको यहाँ पे रखना है। पांचों के आंसर फर्स्ट कमेंट में है, जाओ और चेक करो, आउट ऑफ फाइव कितने मार्क्स मिले जरूर से बताना। अच्छा, आज आपके लिए चैलेंज है, आज की समरी अगर लिख सको तो बहुत बड़ी बात है। कोशिश करेंगे सभी लोग, जो लोग समरी आज की तीन चार सेंटेंसेस में इंग्लिश में लिख सकें। चलिए मुलाकात होगी कल, एक लाइक और एक शेयर जरूर से दे सेशन को। कोर्सेज अवेलेबल हैं SSC, बैंकिंग और यूपीएससी राइटिंग के, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के, फ़ायदा ले सकते हो। सभी कोर्सेज का फ़ायदा लेने के लिए ऐप को डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक है। और कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर है, इस नंबर से आप टीम से बात कर सकते हैं। चलिए अंटिल देन साइनिंग आउट।